बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to quick review. और quick Review में आज हम World Map और या मैप रीडिंग जो है इसका पार्ट थर्ड जो है और फाइनल पार्ट डिस्कस करने लगे हैं। और इसमें हम स्टार्ट करेंगे जी सबसे पहले date and time से, और देखेंगे कि World Map में date and time को किस तरह से जो है वो देखा जाता है। और इसके अलावा हम ये देखेंगे कि ये date and time जो है किस तरह से ज्योग्राफर्स ने जो है वो सेट की। तो अब इससे पहले दो पार्ट हम World Map के ऑलरेडी देख चुके हैं। पार्ट वन के अंदर भी हमने ज्योग्राफी देखा और मैप रीडिंग को डिस्कस किया, पार्ट सेकंड के अंदर भी, और थर्ड मैप जो हम World Map से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे हम इसे देखेंगे। तो सबसे पहले समझिए कि date and time जो है वो कैसे इन्होंने जो है वो ज्योग्राफर्स ने यहाँ पे बनाया, क्योंकि ऑल द टाइम ऐसा नहीं था कि हिस्ट्री में आपने देखा होगा कि स्टार्ट में आज से 500 साल पहले हम चले जाएं या हज़ार साल पहले चले जाएं तो ऐसा नहीं था कि जैसे अभी हम टाइम है। तो उस टाइम पे आपने देखा होगा पुराने ज़माने में कोई जो है वो टाइम को देखने के लिए मुख्तलिफ तरह की चीज़ें होती थी, एक इस तरह की भी जो है वो एक घड़ी सी बनी होती, घड़ी तो क्या ये इस तरह का कोई एक जो है वो शेप बनाई होती, इसके अंदर रेत डाली भी होती थी और ये रेत जो है ये आधा दिन जो है शो करती थी कि यूं यूं गिरती रहती छोटी छोटी नीचे करके, तो जब ये ऊपर से सारी नीचे हो जाती तो ये कहते जी कि आधा दिन जो है वो गुजर चुका, फिर इसे उल्टा करके रख देते और जब उल्टा करके रख देते तो फिर वो आधा दिन बाकी गुजरता, तो यूं जो है वो टाइम को देखा जाता था। और बाकी और भी बहुत से टूल्स थे जैसे कि चांद और सितारों को जैसे कुरान के अंदर फरमाया गया कि भाई जो है उसके ज़रूर जो है वो टाइम या डेट वगैरह को मैंशन किया जाता है, देखा जाता है। तो एक्चुअली में जो ट्वेंटी फोर आवर्स हैं या ये जो टाइम वगैरह है जिसको हम कहते हैं तीस दिन है, तो इसमें अगर हम बात करते हैं ट्वेंटी फोर आवर्स में, तो ये वही जो हमने स्टार्ट में फर्स्ट लेक्चर के अंदर जो बात की थी World Map के कि जो इमेजिनरी लाइंस हैं एक्चुअली में इन्हीं लाइंस का कमाल है और इनको इस तरह से जो है वो फिर बनाया गया कि जिससे date and time जो है वो देखी जा सके World Map के अंदर। अब देखिए हमने दो तरह की लाइंस देखी थी स्टार्ट में World Map में। हमने एक लाइंस देखी थी जो कि north to east to west हैं, ठीक है जी, ईस्ट टू वेस्ट या वेस्ट टू ईस्ट थी, हमने एक लाइंस वो देखी थी, और दूसरी हमने देखी थी जो कि नॉर्थ से साउथ हैं, ठीक है। तो जो नॉर्थ से साउथ है इनको हमने कहा था ये लॉन्गिट्यूड्स हैं, ठीक है, लॉन्गिट्यूड्स हैं, और इन्हीं को हमने कहा था कि समटाइम इनको मेरिडियंस भी जो है वो कहा जाता है, और ये मेरिडियंस हैं ऊपर से नीचे, यानी नॉर्थ से साउथ, ये आपने याद रखना है, ठीक है। और दूसरी साइड पे हमने जो लाइंस देखी थी वेस्ट टू ईस्ट, जो हमने लाइंस देखी थी इनको हमने कहा था कि ये लैटिट्यूड हैं, ठीक है जी, ये लैटिट्यूड्स हैं और ये लॉन्गिट्यूड्स हैं, तूल बल्द और अर्ज बल्द। अब यहाँ पे इस पिक्चर के अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको एक नजर आ रही है लाइन जो कि नॉर्थ टू साउथ है, ठीक है, ये साउथ है और ये नॉर्थ है। तो नॉर्थ टू साउथ जो लाइन आ रही है बिल्कुल बीच में से, जो कि इक्वेटर को जो है वो काट रही है बीच में से, इसको कहा जा रहा है प्राइम मेरिडियन, ठीक है, यानी कि प्राइम मेरिडियन का मतलब यह है कि इसको पीएम का नाम दिया जा रहा है कि ये प्राइम मेरिडियन है।
और इसको नॉर्मली प्राइम मेरिडियन भी कहते हैं या फिर इसको जीरो लाइन भी कहा जाता है। जैसे इक्वेटर जो है, जो ईस्ट टू वेस्ट है या वेस्ट टू ईस्ट है, दुनिया को बीच में से काट रहा है इमेजिनरी लाइन, और इसको भी जीरो डिग्री कहा गया, और इसके ऊपर 23.5 के ऊपर और 23.5 नीचे ये ट्रॉपिकल जोन बनता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो इसी तरह से जो नॉर्थ टू साउथ जो है वो लाइन आ रही है सीधी सीधी, इसको हम कह रहे हैं जी ये प्राइम मेरिडियन है और ये जीरो है, इसको जीरो कंसिडर किया गया, क्योंकि जब हम टाइम देखेंगे तो ऑब्वियसली किसी को तो जीरो मानना पड़ेगा कि कहीं से ना कहीं से तो स्टार्ट करना पड़ेगा। अब हमने इसके अलावा ये भी देखा था कि ये जो वेस्ट टू ईस्ट लाइंस हैं, यानी जो लेटीट्यूड्स हैं, हमने इनको देखा था कि इनकी जो तादाद है वो है 180, ठीक है, हाफ सर्कल के बराबर, और जिसमें 90 जो है हमने कहा था इक्वेटर से ऊपर हैं और 90 जो है वो नीचे हैं, ठीक है। इसी तरह से हमने जो नॉर्थ टू साउथ बात की थी मेरिडियंस की या फिर लॉन्गिट्यूड की, तो वो हमने कहा था ये 360 है, क्योंकि जो एक सर्कल है वो सर्कल 360 का होता है, ठीक है। तो अब बिल्कुल इसी तरह से जो मेरिडियन लाइंस हैं जो ऊपर से नीचे हैं, नॉर्थ टू साउथ हैं, जो ऊपर से नीचे आ रही हैं इस तरह से, ये जो लाइंस हैं ये हैं 360, ठीक है। और ये जो इस तरह से लाइन है इक्वेटर की लाइन के साथ साथ जो पैरेलल जा रही हैं, ये लाइंस हैं 180, 90 ऊपर और 90 नीचे। तो अभी हमारा जो हम जो टाइम देखेंगे या डेट देखेंगे उसका जो लिंक होगा वो हम देखेंगे इससे, किससे जी, मेरी लॉन्गिट्यूड और लेटीट्यूड दोनों से हम देखेंगे, लेकिन जो मेरिडियन लाइंस हैं, जो लॉन्गिट्यूड्स हैं, उनसे जो है हमारा लिंक ज्यादा होगा। अब इस टाइम को ज्योग्राफर्स ने क्या किया, ये जो लाइंस हैं इनको 24 जोन्स में जो है वो तकसीम कर दिया, क्योंकि 24 घंटे होते हैं एक दिन के अंदर, हम ये जानते हैं 12 घंटे एक और 12 दूसरे। और फिर साथ में हमने देखा कि ए एम और पी एम भी कहा गया कि एक टाइम को जो है वो ए एम कहा गया, यानी कि रात 12 से लेके दिन 12 तक का जो टाइम है इसको कहा गया जी ए एम, ठीक है। और इसी तरह दिन 12 से लेके रात 12 तक का जो टाइम था इसको कहा गया पी एम, ठीक है। ये दिन से रात का टाइम है और ये रात से दिन का टाइम है, तो इनको ए एम और पी एम का नाम दिया गया। अब यहां पे इस पिक्चर के अंदर आप देखिए तो ये जीरो लाइन है, यानी कि जीरो मेरिडियन है जिसको प्राइम मेरिडियन कहा गया या जीरो लाइन कहा गया। और ये जीरो लाइन जहां से गुजरती है ये एक शहर से गुजरती है, एक कस्बे से गुजरती है जिसको कहा गया ग्रीनिच, ठीक है, जो यूके के अंदर है। ये यहां पे आप इसको एज्यूम कर सकते हैं, ये यूके है और इसका एक जो है कस्बा है ग्रीनिच, जिसको जो है वो जीरो लाइन माना गया और जिसको सेंटर पॉइंट माना गया, ठीक है। उस ग्रीनिच को जो है उसके पॉइंट से टाइम को स्टार्ट किया गया। अब ग्रीनिच के टाइम से स्टार्ट किया गया, इस टाइम इसलिए जो टाइम होता है उसको कहा जाता है G M T, Greenwich means time, के जो एक्चुअल टाइम है, आपने अगर अपनी घड़ी पे देखा हो या अपने मोबाइल पे आप अभी अगर देखेंगे टाइम तो आपको नजर आएगा जी एम टी, और आप पाकिस्तान का टाइम देखेंगे तो आपको नजर आएगा प्लस फाइव जी एम टी। यानी ये जो मेरिडियन लाइन है, जब इससे हम इस साइड पे जाएंगे, ईस्ट की साइड पे, यहां पे देखते जाइएगा, जब हम ईस्ट की साइड पे जाएंगे तो हमारा टाइम हो जाएगा प्लस, ठीक है, और हम जीएमटी प्लस में जाना स्टार्ट हो जाएंगे। फिर जो जिस टाइम जोन में जो मुल्क आएगा वही उसका टाइम होगा। जैसे पाकिस्तान का मैंने कहा जीएमटी प्लस फाइव है, इसका मतलब ये है कि हम ओरिजिनल टाइम जो है उसमें से अपने टाइम में से अगर पाँच को माइनस कर दें तो यहाँ वापस आ जाएं तो हमारा टाइम ओरिजिनल हो जाएगा, या पाँच घंटे पीछे कर दें तो हमारा टाइम यहाँ पे यूके के टाइम के बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरह से जब हम प्राइम मेरिडियन से उल्टी साइड पे, वेस्ट की साइड पे जब ट्रेवल करेंगे तो हमारा टाइम हो जाएगा माइनस। ठीक है, यहाँ पे माइनस के टाइम स्टार्ट हो जाएगा, माइनस जीएमटी वाला हम हमारा होगा। जैसे अमेरिका के देखें तो आपको वहां पे माइनस लिखा हुआ नजर आ रहा होगा टाइम के साथ। ठीक है, नॉर्थ अमेरिका या साउथ अमेरिका की कंट्रीज में। इसी तरह से डेट भी है कि जब हम जो है वो डेट लाइन से चलें उसको आगे जिक्र करते हैं, लेकिन जीएमटी प्लस फाइव का मतलब क्या है कि हम जो है वो ओरिजिनल टाइम से पांच घंटे आगे हैं, कि पांच घंटे आगे हमारा जो है जहां पे हम बसते हैं, जहां पे हमारा लॉन्गिट्यूड या लेटीट्यूड है, तो वो पांच घंटे आगे है। अब इसको मजीद आप समझिए पांच घंटे आगे कैसे है कि देखिए 24 टाइम जोन्स हैं और एक एक घंटे का टाइम जोन है। ठीक है, जब सूरज जो है हम ये कह सकते हैं कि 15 डिग्री घूमता है तो एक घंटा गुजर जाता है, यानी 15 डिग्री जो है उसको इक्वल्स टू वन घंटा, वन आवर मान के एक जोन बनाया गया है कि जब आप चल रहे हैं और आप चलते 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 एक घंटा गुजर गुजर जाएगा तो ठीक है, वो एक अगर 15 डिग्री हो गया आपका तो वो एक घंटा आपका इक्वल होगा उसके, यानी कि वो टाइम जोन जो है वो वन टाइम जोन बन जाएगा। इसी तरह से अगर आप 30 डिग्री चले हैं तो वो दो घंटे हो जाएंगे। इसी तरह से अगर आप चले हैं तो इस तरह से ये 24 है तो 24 को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, तो आप जब 24 को मल्टीप्लाई करेंगे 15 के साथ तो ये आपके पास क्या आ जाएगा जी 360। ठीक है, 360 यानी 360 का सर्कल है, तो 360 जो है इसको तकसीम किया गया 24 टाइम जोन्स के ऊपर, और एक डिग्री जो है, एक जोन जो है वो 15 डिग्री के बराबर है, या 15 डिग्री जब होता है तो उसको एक जोन माना गया है। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान जो है हम पांच प्लस फाइव में है, तो इसका मतलब हम पांचवें जोन के अंदर हैं, तो हम कितने डिग्री दूर हैं वहां से, अगर हम पंद्रह से मल्टीप्लाई करेंगे पांच को तो ये तकरीबन सेवेंटी फाइव है। इसका मतलब सेवेंटी फाइव के पास आसपास कहीं पे पाकिस्तान का लॉन्गिट्यूड है, और इसी वजह से हम मानते हैं कि पाकिस्तान का जो लॉन्गिट्यूड है वो 76.76 के करीब है ऑलमोस्ट जो है। ठीक है, 75.5 है या 76 के ऑलमोस्ट बीच में है। तो यहाँ पे ये देखिए ये पाकिस्तान की लोकेशन है, तो ये जीएमटी प्लस फाइव का टाइम आता है। इसी तरह से अब रशिया है तो उसका बहुत से टाइम जोन है, तकरीबन सत्रह के करीब टाइम जोन है, क्योंकि वो इतना बड़ा है कि एक टाइम हो नहीं सकता। तो इस वजह से फिर हर मुल्क जो है वो जितना बड़ा है जिस लिहाज से है उसी लिहाज से वो देखता है कि उसका टाइम जोन क्या बन रहा है, लॉन्गिट्यूड या लेटीट्यूड के अंदर उसका टाइम जोन उस लिहाज से क्या बनेगा। तो हम जब प्राइम मेरिडियन से इस साइड पे चलेंगे तो ये हमारा टाइम जो है वो प्राइम मेरिडियन से आगे है, तो ये पोस्ट पीएम यानी कि पोस्ट मेरिडियन है, पोस्ट मेरिडियन के बाद का, और ये जो पहले है इसको हम कहेंगे एएम यानी एंटी मेरिडियन, मेरिडियन लाइन से पहले का। तो मेरिडियन लाइन से पहले का माइनस टाइम यानी एंटी मेरिडियन, मेरिडियन से मुखालिफ, और मेरिडियन के बाद का टाइम पोस्ट मेरिडियन यानी कि बाद का टाइम जो है प्लस का टाइम है। तो पाकिस्तान का जीएमटी प्लस फाइव है। ओरिजिनल टाइम ग्रीनविच का है जहां पे जीरो टाइम जिसको कंसीडर किया गया इस लाइन को, इस लाइन से ऐसे चलते जाएंगे तो जो टाइम जोन आता जाएगा उसी हिसाब से जो है वो उसका टाइम होगा। और उस हर फिर हर मुल्क का अपना एक जो है वो स्टैंडर्ड टाइम होता है। जैसे पाकिस्तान का स्टैंडर्ड टाइम जिसको हम कहते हैं P S T Pakistan standard time, वो शकरगढ़ का लिया गया है कि हम ये एज्यूम करते हैं कि शकरगढ़ जो है पंजाब के अंदर, वहां पे सबसे पहले सूरज पाकिस्तान में दाखिल होता है, तो वहां का टाइम जो है स्टैंडर्ड टाइम हमने ले लिया कि वो स्टैंडर्ड टाइम है और वो पूरे पाकिस्तान के अंदर वही टाइम चलता है, यानी पाकिस्तान में एक ही टाइम जोन है। लेकिन अब जैसे मैंने जैसे एग्जांपल दी है रशिया की, तो वहां पे बहुत बड़ा मुल्क है, तो वहां पे मुख्तलिफ जो है वो फिर टाइम जोन है, क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता कि एक जगह पे सुबह सूरज लग रहा है तो वहां पे दो घंटे बाद कहीं सूरज जाके जो है वो तुलू हो रहा है, तो फिर वो उस टाइम के हिसाब से यहाँ पे नहीं चल सकते। आप पाकिस्तान में भी अगर देखें तो आप जैसे कराची की हम बात करें तो कराची में आधा घंटा लेट जो है वो सूरज गुरूब होता है बाकी इलाकों की निस्बत, तो इसका मतलब ये है कि वहां पर भी आधे घंटे का डिफरेंस है। तो हमने फिलहाल एक ही टाइम जोन रखा हुआ है, अदरवाइज ये ना हो कि हम अलग दो दो टाइम जोन रखें तो यहाँ पे टाइम कुछ और बज रहे हों, सुबह के आठ हों, वहां पे हम कहें सुबह के सात बज रहे हैं, साढ़े सात बज रहे हैं। तो इसका मतलब एक ही टाइम जोन आपको रखना है अगर आपका मुल्क छोटा है। बड़ा है तो फिर वो आप ज़्यादा रख सकते हैं रशिया की तरह, या इंडिया के अंदर भी जो है वो एक चाय भागा का टाइम जोन भी माना जाता है कि जहाँ पे वो जो पत्ती वगैरह जो लगती है चाय की, तो उस एरिया के अंदर सूरज पहले आता है, क्योंकि इंडिया भी काफ़ी बड़ा है तो वहाँ का टाइम जोन जो है वो डिफरेंट है। अब इसी तरह से जैसे मैंने कहा जीएमटी का मतलब क्या है कि ग्रीन ग्रीनिच मीन्स टाइम, के ग्रीनिच को जो है वो ओरिजिनल टाइम माना गया जीरो, और उसके इस साइड पे जो है वो प्लस टाइम है और इस साइड पे जो है वो माइनस टाइम है। जो माइनस है उसको एएम कहा गया एंटी मेरिडियन, और जो प्लस टाइम है उसको कहा गया पोस्ट मेरिडियन, ठीक है। अब अगर हम बात करें जी इंटरनेशनल डेट लाइन की कि डेट लाइन क्या है, तो इंटरनेशनल डेट लाइन के लिए भी किसी को जीरो कंसिडर करना ही था, ठीक है। तो जब ये आप यहां पे देखिए इस मैप के अंदर, दूसरी पिक्चर के अंदर, तो ये जो आपको टेढ़ी मेढ़ी दिखाई दे रही है जिग जैग, ये है आईडीएल यानी इंटरनेशनल डेट लाइन। अब डेट लाइन सबसे पहली बात यह है कि सीधी क्यों नहीं है, क्योंकि इसको जो है वो पानी यानी समंदर के अंदर से गुजारा गया। अगर ये किसी ज़मीन के ऊपर से गुजरती तो कोई, लेट सपोज अगर किसी मुल्क के ऊपर से गुजरती तो हवाई, यहाँ पे अगर जजीरा है उसके ऊपर से गुजरती तो इसका मतलब हवाई की जो डेट होती वो सिफर हो जाती। तो डेट को सिफर बचाने के लिए जो है उसे समंदर के बीच में से गुजारा गया। अब इस डेट में अगर आप यहाँ पे देखें, और यही डेट लाइन यहाँ पे भी शो हो रही है, जो मैप को हमने ग्लोब को थोड़ा सा गोल करके घुमाया है, तो यहाँ पे अब देखिए ये है रशिया, रूस, और ये यहाँ पे है अमेरिका, ताकि आपको समझ आ सके कि हमने यहाँ पे टर्न किया। इसी तरह इस मैप में अब देखिए यहाँ पे है रूस और यहाँ पे है अमेरिका। तो इसका मतलब ये है कि ये इस साइड से जो फ्रंट मैप की साइड हमें देखने को मिल रही है, यहाँ से तो इनका डिस्टेंस बहुत ज्यादा है, लेकिन जो बैक साइड है यहाँ से ये बिल्कुल इनका डिस्टेंस बिल्कुल छोटा सा है। समंदर के बीच की एक बेरिंग स्ट्रेट है, अगर वो स्ट्रीट जो है समंदर के बीच की जो है जब जब एक आइस एज का जमाना था तो ये भी नहीं थी और यहाँ पे बर्फ जमी हुई थी, तो यहाँ से लोग यहाँ आते जाते थे जिन्हें गैदर्ड हंटर्स कहा जाता था, जो शिकार के लिए इकट्ठे होते थे, तो यहाँ से ही जुड़े हुए हैं। तो इसको मतलब इनका जो ट्रेवल है वो यहां से होता है, ना कि वो पूरी दुनिया घूम के यहां से यहां जाएं, ठीक है। तो ये आपने बैक का ख्याल रखना है। तो ये जो आइडियल है इसको यहां से गुजारा गया। अब आइडियल को यहां से गुजार के अब जब भी हम आइडियल से ईस्ट की साइड पे ट्रेवल करेंगे तो हम एक दिन को गेन करेंगे, यानी प्लस होगा एक दिन। और जब भी हम आइडियल से मुखालिफ यानी वेस्ट की साइड पे ट्रेवल करेंगे तो एक दिन जो है वो माइनस होगा। इसकी एग्जाम्पल आप यूं समझिए कि लेट सपोज ये अभी क्योंकि यहाँ पे मैप को दूसरी साइड देखने को मिल रही है, इसलिए यहाँ पे आप इसमें यहाँ पे समझिए, आपको यहाँ पे समझ ठीक आएगी।
लेट सपोज एक बंदा है, उसने अगर यहाँ पे रशिया के अंदर या इस ईस्ट की साइड पे वो जाता है तीस तारीख को, ठीक है, तीस तारीख को अमेरिका चला जाता है, क्योंकि अमेरिका वेस्ट में है, तो वेस्ट की साइड पे जब जाएगा तो अल्टीमेटली वो अमेरिका की जो डेट होगी वो उस टाइम पे चल रही होगी ट्वेंटी नाइन। इसी तरह से अगर कोई बंदा यहाँ पे थर्टी फर्स्ट में है रशिया के अंदर या ईस्ट के अंदर, वो अमेरिका के अंदर जाएगा तो वहां पे उस टाइम पे थर्टी डेट चल रही होगी। यानी जैसे ही हम आइडियल क्रॉस करेंगे, आइडियल को आप जहाज के ऊपर बैठे हुए, तो आपने क्या करना है, अपनी घड़ियों को एक घंटा जो है वो एक दिन जो है वो पीछे कर लेना है, क्योंकि वहां पे एक दिन अब जैसे अब यहां पे अगर दिन हो रहा है, पाकिस्तान की बात करें तो अमेरिका में रात हो रही होगी, ठीक है, तो वहां पे फिर जो है टाइम का डिफरेंस आ जाता है। तो इसका मतलब यह है कि हम आइडियल से सिंपली आप ये समझिए, आइडियल से जब भी हम जो है वो ईस्ट की साइड पे ट्रेवल करेंगे तो हम एक दिन को गेन करेंगे, प्लस होगा, ठीक है, और जब हम आइडियल से मुखालिफ सिमत में वेस्ट की साइड पे ट्रेवल करेंगे और आइडियल को क्रॉस करेंगे तो हम जो है वो एक दिन लूज करेंगे, यहां पे एक दिन को माइनस कर देंगे या एक दिन को पीछे कर देंगे। तो ये है डेट और टाइम, ठीक है। इसको दोबारा से मैं समराइज करता हूं। जो टाइम है हमारे पास, ठीक है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, मेरिडियन लाइन। मेरिडियन लाइंस में जिनको लॉन्गिट्यूड भी कहा गया, उनमें जो जीरो लाइन जिसको माना गया वो है प्राइम मेरिडियन। ये जो यहाँ बीच में आपको दिखाई दे रही है ये जीरो है यहाँ पे। इसके जब हम इस साइड पे ईस्ट की साइड पे जाएंगे तो प्लस टाइम हो जाएगा, plus GMT Greenwich means time, और जब हम इसकी अपोजिट साइड पे जाएंगे तो माइनस टाइम हो जाएगा, ठीक है जी। और वहां पे आप अगर अपने मोबाइल में अभी भी निकाल के देख लें तो आपको वहां पे टाइम के साथ माइनस लिखा हुआ दिखाई देगा, वहां पे जो है वो एंटी मेरिडियन की साइड है। इसी तरह हम दिन को जो है वो दिन बारह से रात बारह तक जो टाइम देखते हैं वो पीएम है, यानी पोस्ट मेरिडियन, ठीक है। और इसी तरह से रात बारह से दिन बारह तक का जो देखते हैं वो एएम है, एंटी मेरिडियन, मुखालिफ सिमत का टाइम है। और टाइम जोन्स को 24 आवर्स में जो है 24 टाइम जोन्स में तकसीम किया गया है, ठीक है। और एक हर टाइम जोन एक घंटे का है। 15 डिग्री जो है जब जमीन घूमती है तो वो एक घंटा जो है वो एक टाइम जोन कंप्लीट होता है 15 डिग्री के हिसाब से। और 15 मल्टीप्लाई बाय 24 इक्वल्स टू 360 जो हमारा सर्कल आता है, ठीक है। इसी तरह से जो आइडियल है, आइडियल को 180 के ऊपर रिज्यूम किया गया है, जो आपको बताना भूल गया कि आइडियल की ये जो लाइन है ये 180 के ऊपर है, यानी हाफ सर्कल के ऊपर है, और इसको समंदर के बीच में से गुजारा गया ताकि किसी का जो टाइम है वो जीरो ना हो सके। और आइडियल से जब भी हम जो है वो ईस्ट की साइड पे चलेंगे तो हम एक दिन को गेन करेंगे, और जब भी हम उसकी वेस्ट की साइड पे चलेंगे तो एक दिन को हम लूज करेंगे, ठीक है। तो ये है हमारे पास मैप के अंदर टाइम जोन्स या टाइम एंड डेट जो है जिसको हम देखते हैं इस तरह से। और पाकिस्तान का जो टाइम है, पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम, वो plus five G M T है, यानी हम ओरिजिनल टाइम से पांच घंटे आगे हैं। क्या आप पांच घंटे निकालेंगे तो आप देखेंगे जो यूके में लोग रहते हैं वो पांच घंटे उनका टाइम हमसे डिफरेंस होगा, या यूरोप के अंदर जो लोग वहां पे बस रहे हैं। आगे बढ़ते हैं।
और बात करते हैं जी पॉलिटिकल रीजन्स ऑफ वर्ल्ड की, कि जो मेजर पॉलिटिकल रीजन्स हैं वर्ल्ड के, इनको ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ, मुख्तलिफ भी हम यहाँ पे भी सरसरी देख लेते हैं ताकि जो है वो कोई कंफ्यूजन न रहे। उसमें आप देखिए कि यहाँ पे जो कॉन्टिनेंट्स हैं हम ऑलरेडी उनको डिस्कस कर चुके हैं कि यहाँ से अगर हम स्टार्ट करते हैं तो ये ईस्टर्न यूरोप का एरिया है जो रशिया में भी आता है, क्योंकि रशिया आपको पता है दो कॉन्टिनेंट्स के अंदर आता है, ठीक है, यूरोप के अंदर भी आता है और साथ में एशिया के अंदर भी आता है। यूरोप और ये तुर्की और रशिया, ये दो ऐसे जो ममालिक हैं जो कि दो कॉन्टिनेंट्स के अंदर आते हैं, तुर्की और रूस। इसी तरह ये जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये है सेंट्रल एशिया। सेंट्रल एशिया के कंट्रीज है ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, आज़रबाईजान, अफगानिस्तान, ये सारे के सारे सेंट्रल एशियन नेशंस हैं, ठीक है। और सम टाइम इसमें ईरान को भी सेंट्रल एशियन नेशंस में ऐड किया जाता है और सम टाइम आप कुछ बुक्स में देखेंगे वहां पे वो ऐड नहीं है। इसी तरह से आप यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये फिर सारे का सारा मिडिल ईस्ट आ जाएगा, ठीक है जी। और मिडिल ईस्ट है, अलॉन्ग विद that इसको कहा जाता है वेस्टर्न एशिया। ये एशिया के वेस्ट के अंदर मौजूद है, क्योंकि ये सारे का सारा जो कॉन्टिनेंट है ये सारा जो है ये एशिया है, तो इसका एशिया के वेस्ट में है। इसी तरह से पाकिस्तान, इंडिया जहां पे वाक़े हैं वो साउथर्न एशिया है, उसको साउथ एशिया कहा जाता है, ठीक है जी। साउथ एशिया के अंदर पाकिस्तान है, अफगानिस्तान भी अब इसके अंदर शामिल है, अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, इंडिया है, भूटान है, नेपाल है, बांग्लादेश है, मालदीव है और श्रीलंका है। ये साउथ एशिया के अंदर है। ईस्टर्न एशिया की बात करें तो चाइना का जो ऊपर का पार्ट है, ठीक है जी, चाइना क्योंकि बहुत बड़ा मुल्क है, हम पहले बात कर चुके हैं इसके ऊपर, तो ये जो है ईस्टर्न चाइना के अंदर है, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे देखिए तो साउथ ईस्टर्न एशिया यहाँ पे आता है, इस एरिया के अंदर ये जो इंडोनेशिया और मलेशिया जहाँ पे आते हैं तो ये साउथ ईस्ट एशिया का एरिया है। ये छोटे सब डिवीजन्स हैं उसी एशिया के अंदर, एशियन कॉन्टिनेंट के अंदर, ठीक है। इसके अलावा यहाँ नीचे देखें तो ऑस्ट्रिया और न्यूजीलैंड है, जिसे ओशनिया कहा गया, जो आगे हम डिस्कस करेंगे उसे। यहाँ पे देखिए अफ्रीका के अंदर तो ये मिडिल अफ्रीका है, अफ्रीका का जो दरमियानी ये जो पूरा का पूरा एरिया है दरमियान का, ये मिडिल अफ्रीका है। इसी तरह से ये जो एरिया है ये है ईस्टर्न अफ्रीका का, ईस्ट की साइड का, क्योंकि अगर आप यहाँ पे डायरेक्शन देखिए तो नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, ठीक है, तो ये ईस्ट का साइड है तो ईस्टर्न एरिया हो गया यहाँ पे। इसी तरह से जो ऊपर की साइड का हम देख रहे हैं तो वो नॉर्थर्न अफ्रीका है, यानी कि शुमाली अफ्रीका यहाँ पे इस जगह पे मौजूद है। इसी तरह से ये जो एरिया है अफ्रीका का, इस साइड का अटलांटिक ओशन का, ये वेस्टर्न अफ्रीका है, ठीक है। अब आते हैं यूरोप के अंदर, साउथर्न यूरोप है, स्पेन का जो इलाका है खास करके ये साउथर्न यूरोप का इलाका है, ठीक है। इसी तरह से वेस्टर्न यूरोप का जो इलाका है, यहाँ पे फ्रांस है या जर्मनी है, ठीक है, या ये यूके जहाँ पे आ रहा है, ये आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, तो ये जो है ये वेस्टर्न यूरोप के एरियाज हैं। फिर नॉर्दर्न यूरोप है, ये ऊपर की साइड का जो पूरा का पूरा एरिया है ये नॉर्दर्न यूरोप का एरिया है। और ये जो यहाँ पे छोटे से कंट्री आते हैं ये सारे के सारे ईस्टर्न यूरोप कहलाते हैं, जो कि कभी किसी ज़माने में यूएसएसआर का हिस्सा रहे हैं।
इसी तरह अमेरिका में आते हैं तो नॉर्थ अमेरिका है ये पूरे का पूरा, ये जितना भी है अमेरिका है, कनाडा है, मैक्सिको है, ठीक है, ये ग्रीनलैंड है, तो ये सारा नॉर्थ कनाडा। इसी के बीच में सेंट्रल अमेरिका जो है, ये जो इलाका यहाँ पे आता है मैक्सिको वगैरह का इलाका जो है, कैरेबियंस जो हैं ये जिनको हम पीछे डिस्कस कर चुके हैं, ये इलाका सेंट्रल अमेरिका का है, ठीक है। गो के ये भी हिस्सा है नॉर्थ अमेरिका का ही, ये समझिएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे ये जो एरिया आता है ये सारे का सारा साउथ अमेरिका है और साउथ अमेरिकन कंट्रीज जो है यहाँ पे मौजूद हैं। तो ये जो है ओवरऑल सब डिवीजन है जो हमारा World Map है कि कुछ एरियाज की, जैसे आप अक्सर सुनते होंगे सेंट्रल अमेरिका में ये हो गया, सेंट्रल अमेरिका में, इसी तरह से आप समटाइम ये सुनते होंगे कि भाई वेस्टर्न एशिया कौन सा है, साउथ एशिया कौन सा है, ठीक है, या मिडिल ईस्ट में कहाँ क्या हो गया। आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं जी कंट्रीज इन एशिया की, कि एशिया के अंदर हम देखते हैं कि कौन-कौन से कंट्रीज यहाँ पे मौजूद हैं, जो फेमस फेमस हमारे कंट्रीज यहाँ पे मौजूद हैं एशिया के अंदर। तो ये जो आपको यहाँ पे मैप दिखाई दे रहा है ये जो है ये एशिया का है, इस सारे का सारा, ठीक है। इसी के अंदर जो है ये यहाँ पे आपको अरेबियन पेनिनसुला दिखाई दे रहा है, इसी के अंदर आपको यहाँ पे साउथ एशिया दिखाई दे रहा है, सेंट्रल एशिया मौजूद है यहाँ पे, ईस्ट एशिया मौजूद है, नॉर्थ एशिया मौजूद है और साउथर्न ईस्ट एशिया मौजूद है। इसमें सबसे पहले अगर आप देखिए तो पाकिस्तान भी यहीं पे है, इंडिया भी यहीं पे है, अफगानिस्तान भी यहीं पे है, ईरान भी आपको यहीं पे दिखाई दे रहा है। इस तरह अरब के जितने भी ममालिक हैं वो सारे के सारे यहाँ पे मौजूद हैं। यहाँ पे ये देखिए ओमान है, ठीक है, यहाँ पे यमन है, सऊदी अरब है, इराक है, यहाँ पे साथ में शाम है इसके, यहाँ पे देखिए टर्की है साथ में आ गया, अजरबैजान है यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा ये जो हैं ये सारे सेंट्रल एशियन नेशंस हैं, ये वाली यहाँ पे कजाकिस्तान सबसे बड़ा है और बाकी छोटे छोटे ममालिक है सेंट्रल एशिया के, यहाँ पे साथ में अफगानिस्तान है। यहाँ पे देखिए तो ये चाइना है इतना बड़ा, ये बीच में इसके मंगोलिया है और यहाँ पे ऊपर जो है वो रशिया है, ठीक है। इसी तरह से इस साइड पे आ जाएं तो यहाँ पे जो है वो नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया है, ये यहाँ पे इस जगह पे, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए तो जापान है साथ में समंदर के साथ, अगर आप देखें पैसिफिक ओशन के अंदर जापान है। उसके अलावा यहाँ देखिए तो ताइवान है। इसका जो है मैं आपको बता रहा था कि यहाँ पे जो है ये काफ़ी ज़्यादा इशू है कि चाइना ये कहता है ये रिपब्लिक ऑफ चाइना है, ये चाइना का ही हिस्सा है, जबकि ताइवान ये कहता है कि वो एक इंडिपेंडेंट स्टेट है और अमेरिका जो है वो भी इसे एक इंडिपेंडेंट स्टेट ही मानता है क्योंकि वो कभी भी चाइना के फेवर में नहीं है, इसलिए वो यहाँ पे चाहता है कि अपने मिलिट्री बेसिस बनाए और चाइना को एक टफ टाइम दे, लेकिन चाइना इसको इंडिपेंडेंट कंट्री तस्लीम नहीं करता। इसी तरह से यहाँ पे देखिए फिर साथ में ये ईस्ट चाइना सी है, साउथ चाइना सी है यहाँ पे, ठीक है, फिल, फिलिपाइन है यहाँ पे इस जगह पे, और यहाँ पे देखिए तो इंडोनेशिया और मलेशिया यहाँ पे हमारे पास आ जाएंगे, ठीक है। तो ये जो है ये सारे के सारे जो कंट्रीज़ हैं, खास करके जो मेजर कंट्रीज़ हैं, ये सारे एशिया का हिस्सा हैं और एशिया के अंदर ही हैं। यहाँ पे देखिए फिर म्यांमार आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, लाओस आ जाएगा यहाँ पे, कंबोडिया आ जाएगा यहाँ पे। तो ये सारे कंट्रीज जो हैं, वियतनाम आ जाएगा, ये एशिया का हिस्सा है और एशिया के अंदर हैं। आगे बढ़ते हैं बात करते हैं जी कंट्रीज इन यूरोप की कि यूरोप के अंदर कौन कौन से कंट्रीज हमें देखने को मिल रहे हैं। उसमें सबसे पहले अगर आप यहाँ पे जो है वो स्टार्ट करें वेस्टर्न यूरोप से तो पुर्तगाल आपको देखने को मिलेगा। पुर्तगाल और स्पेन ये दोनों ही गर्म मुल्क हैं, यूरोप के अंदर भी मौजूद हैं, लेकिन क्योंकि ये इक्वेटर जोन के साथ आ रहे हैं ट्रॉपिक जोन के अंदर, तो इस वजह से यहाँ पे गर्मी थोड़ी ज़्यादा होती है बाकी यूरोप की बनिस्बत, ठीक है। तो स्पेन है सबसे पहले, और ये यहाँ पे एक स्ट्रेट आपको दिखाई दे रही है, इस साइड पे है मराकेश, अफ्रीका है, तो अफ्रीका के साथ में यहाँ पे ये जिब्राल्टर है, जबल तारिक, जिसको तारिक बिन ज़ियाद ने जो है वो क्रॉस किया और यहाँ पे जाके माना जाता है कि उन्होंने अपनी कश्तियाँ जलाई, और हम हिस्ट्री ऑफ स्पेन के अंदर उसकी बात कर चुके हैं। तो वहाँ पे उन्होंने देखा कि स्पेन को फिर उन्होंने फतह किया और यहाँ पे मुसलमानों का जो है वो 800 साल का एक दौर रहा जो कि अब फिर उसके बाद ख़त्म हो गया, तो अब ये मुस्लिम कंट्री नहीं है। स्पेन है, साथ में पुर्तगाल है, उसके साथ आप देखिए यहाँ पे फ्रांस है, ठीक है। उसके साथ यहाँ पे नीचे देखिए तो आपको इटली नज़र आएगा, ठीक है जी। ये सारे के सारा बीच का जो है ये मेडिटेरेनियन सी है, जिसकी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस आपको बताई थी। इसके बाद यहाँ देखिए तो ये ग्रीस है, ठीक है जी, बल्गारिया है यहाँ पे, रोमानिया है यहाँ पे। ये ये वो मुल्क इलाके हैं जो एशिया के साथ हैं, क्योंकि यहाँ पे सा, यहाँ पे साथ में टर्की है, ठीक है, तो टर्की के साथ ये इलाके लगते हैं, तो ये एशिया के साथ लिंक होते हैं। अच्छा, स्लोवाकिया है, हंगरी है यहाँ पे, यहाँ बीच में आप देखिए ऑस्ट्रिया है, फिर यहाँ पे चेक रिपब्लिक है, जर्मनी है यहाँ पे, ठीक है जी, नीदरलैंड है यहाँ पे, बेल्जियम है इसके बीच में, यहाँ पे देखिए तो समंदर के बीच में यूनाइटेड किंगडम, ठीक है जी, आयरलैंड है, यूनाइटेड किंगडम, यानी ये समंदर के बीच में है। और यहीं से ऊपर आप अगर जाएंगे तो आइसलैंड आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। इसी के साइड पे आप अगर जाएंगे ऊपर नॉर्दर्न यूरोप की साइड पे तो यहाँ डेनमार्क है, उसके बाद यहाँ पे जो है वो नॉर्वे है, स्वीडन है, फिनलैंड है, ठीक है। यहाँ से एस्टोनिया आप नीचे आ जाएं, लटीविया आ जाए, लिथुआनिया आ जाए यहाँ नीचे, और फिर यहाँ पे साथ में पोलैंड है, रशिया के साथ पहले जो है पोलैंड था, लेकिन अब वो यहाँ पे बाउंड्री है यूक्रेन की, ठीक है जी। तो ये साथ में यूक्रेन है फिलहाल, वो आपको पता है वहाँ पे वॉर लगी हुई है रशिया की, तो इस वजह से जो है ना वो अब फिलहाल देखते हैं किसके एरिया में आता है। तो ये जो है ये सारे के सारे कंट्रीज़ जो हैं वो इस टाइम पे, और ये यहाँ पे सबसे नीचे साइप्रस है, ठीक है जी। साइप्रस के भी दो हिस्से हैं, एक साइप्रस जो है वो यूरोप के अंदर माना जाता है और एक जो है वो टर्की के साथ है, तो वो उसको माना जाता है एशिया के साथ, ठीक है। तो ये सारे यूरोपियन कंट्रीज़ हैं। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं जी अफ्रीकन कंट्रीज़ की। अफ्रीकन कंट्रीज़ में आप देखिए तो यहाँ पे आपको सबसे पहले जो है सबसे ऊपर मोरक्को नज़र आएगा, यानी मराकेश है यहाँ पे, ये जिब्राल्टर के साथ जहाँ पे मुस्लिम कंट्री है ये। उसके बाद अल्जीरिया यहाँ पे आ जाएगा, लीबिया है, इजिप्ट है, ये सारे एक ही बेल्ट में आपको देखने को मिलेंगे। मेडिटेरेनियन सी जो है ये सी पोर्ट्स इनके साथ इनकी हैं। यहाँ पे ट्यूनेशिया है, ट्यूनिस है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे सूडान है जो कि अब दो हिस्सों में तकसीम हो चुका है, नॉर्दर्न और साउदर्न सूडान, ठीक है। इसके साथ यहाँ पे चाड है, नाइजर है, माली है। अच्छा, ये जो आपको येलो कलर के अंदर दिखाई दे रहे हैं ये वो मुल्क हैं जो लैंड लॉक्ड हैं, ठीक है जी। ये लैंड लॉक्ड हैं, यहाँ पे इनको कोई भी समंदर जो है वो नहीं लगता बराह रास्त, तो इसलिए इनका कोई समंदरी रास्ता नहीं है। और बाकी जितने भी कंट्रीज हैं मोस्टली जो अफ्रीका है वो सारे का सारा जो है उनके साथ समंदर लगता है, लेकिन ये जो कंट्रीज हैं पाँच से सात इनके साथ जो है वो समंदर नहीं लगता, ठीक है। नाइजीरिया है, इसके बाद सेंट्रल प्रोविंस रिपब्लिक है, यहाँ पे साउथर्न सूडान आ गया। अच्छा, कीनिया यहाँ पे आ गया, सोमालिया आप देखिए यहाँ पे समंदर के साथ है। अच्छा, तंजानिया है यहाँ पे। अच्छा जी, ज़ेम्बिया है, जिम्बाब्वे है, बोस्ट-, बो-, बोस्टवाना है, और यहाँ नीचे जो है वो आप देखें साउथ अफ्रीका है, जिसको हम जो है वो जानते हैं मैच की वजह से। अच्छा, इसके अलावा यहाँ पे देखिए जी मिडगास्कर है और इंडियन ओशन है यहाँ पे साथ में। तो ये कुछ फेमस जो हैं। अच्छा, ये जो एरिया आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये जो है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट नहीं है, बल्कि ये अरेबियन पेनिनसुला जो कि आता है एशिया के अंदर, ठीक है। तो ये कुछ फेमस कंट्रीज हैं। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं जी नॉर्थ अमेरिका की कि नॉर्थ अमेरिका में कौन से कंट्रीज आते हैं। तो नॉर्थ अमेरिका में हमारे पास टोटल ये 23 कंट्रीज, अगर यहाँ पे आप लिस्ट देखें 23 कंट्रीज की, ठीक है, उसमें सबसे पहले है यूनाइटेड किंगडम, ये साथ में उनकी आबादी भी दी हुई है, ठीक है। तो यूनाइटेड किंगडम है, मैक्सिको है, कनाडा है, ग्वाटेमाला है, क्यूबा है, हेटी है, अच्छा डो, डोमिनिकन रिपब्लिक है, होंडुरास है, निकारागुआ है, सल्वाडोर है, कोस्टारिका है, पानामा है, जमैका है, ट्रिनाडा, ट्रिनिडाड है, ब्लेज है, बहामास है, अच्छा जी बारबाडोस है, सेंट लूसिया है, अच्छा जी ग्रेनाडा है, सेंट विसेट, विनिसेट है, एंटी, एंटीगोआ है, अब ये एंटीगोआ, अच्छा जी डोमिनिका है और सेंट किट्स है। तो ये तकरीबन 23 मुल्क जो हैं ये आते हैं नॉर्थ अमेरिका के अंदर। और इसमें अगर आप यहाँ पे इस मैप के अंदर देखिए तो यहाँ पे कनाडा है, सबसे बड़ा आपको यहाँ पे दिखाई देगा कनाडा, जो कि बहुत ज़्यादा यहाँ तक फैला हुआ है। इसके साथ इस साइड पे आप देखिए तो ग्रीनलैंड आ जाएगा, ठीक है जी। और यहाँ पे आप देखिए तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, जिसे हम सबसे ज़्यादा जानते हैं। यहाँ पे देखिए तो अलास्का है, ये अलास्का जो है वैसे तो कनाडा के साथ है, लेकिन एक्चुअली में ये जो है ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के साथ है, ठीक है, यानी ये इसका हिस्सा है। अच्छा, इसके अलावा यहाँ नीचे आए तो मैक्सिको आपको दिखाई दे रहा है, अमेरिका से नीचे इनका बॉर्डर साथ में है। फिर यहाँ से नीचे आए तो आपको क्यूबा, जमैका और ये कैरेबियन जितने भी आइलैंड्स हैं यहाँ पे छोटे छोटे जो हैं बहुत से ममालिक आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। उसके बाद यहाँ नीचे साउथ अमेरिका स्टार्ट हो जाता है। इस साइड पे देखिए ये पनामा है, ये वही पनामा है जो पनामा जहाँ पे केनाल भी मौजूद है, जो कि समंदर को क्या इस समंदर को यानी पैसिफिक ओशन को अटलांटिक ओशन से ये, ये केनाल जो है मिला, मिलाती है, लिंक करती है। बहुत इंपॉर्टेंट केनाल है क्योंकि अदरवाइज एक बहुत बड़ा सी रूट बनता है जिसको इस पनामा केनाल ने काट के छोटा कर दिया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कंट्रीज जो यहाँ पे आपको मैप के अंदर दिखाई दे रहे हैं ये नॉर्थ अमेरिका के अंदर हैं। अच्छा, अब बात करते हैं जी साउथ अमेरिका की। साउथ अमेरिका के अंदर अगर आप देखें तो आपको यहाँ पे कंट्रीज दिखाई दे रहे हैं। उसमें अगर हम देखें तो सबसे पहले जो है आप यहाँ पे देखिए वेनेजुएला आपको दिखाई देगा, ठीक है जी। उसके बाद जी फ्रेंच गियाना आपको दिखाई देगा, सरीनिया आपको दिखाई देगा, गियाना आपको दिखाई देगा, इक्वाडोर दिखाई देगा, कोलंबिया यहाँ पे वेनेजुएला के साथ इसकी बाउंड्री है। फिर इसके बाद यहाँ इसकी बाउंड्री नीचे पीरू के साथ है, पीरू से नीचे बोलीविया आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, पैराग्वे आ जाएगा यहाँ पे। ये सारे फुटबॉलर कंट्रीज हैं, अगर आपको फुटबॉल में इंटरेस्ट है तो आप इन कंट्रीज को जानते होंगे। अर्जेंटीना आ जाएगा यहाँ पे, चिली आ जाएगा, ये पूरा का पूरा जो ये बेल्ट आ रही है समंदर के साथ, ये सारी की सारी जो है वो चिली है। अच्छा, यूरोग्वे आ जाएगा यहाँ पे फ्रंट साइड पे अटलांटिक ओशन के साथ। अच्छा जी, फाल्कन आइलैंड्स हैं यहाँ पे।
और ये सबसे बड़ा जो है ये ब्राज़ील है कि ये साउथ अमेरिका का सबसे बड़ा जो है वो कंट्री इस टाइम पे यहाँ पर मौजूद है। तो ये सारे के सारे कंट्रीज जो हैं साउथ अमेरिका के हैं। अब ओशनिया की बात करते हैं कि ओशनिया के अंदर जो है वो कौन से कंट्रीज हैं। इसको समटाइम ऑस्ट्रेलिया भी कहा जाता है, सिंपल ऑस्ट्रेलिया, लेकिन ये ओशनिया है। तो इसके अंदर सबसे फेमस अगर हम बात करें तो ऑस्ट्रेलिया खुद है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आप देखिए तो न्यूजीलैंड है, जिसको हम जानते हैं क्रिकेट की वजह से, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे कोई भी फेमस जो कंट्री है वो हमें देखने को नहीं नहीं मिलेगा। यहाँ पे जो है वो पापुआ न्यू गिनी वगैरह हैं, ये भी नॉर्थ और साउथ में डिवाइड किया हुआ है। यहाँ पे छोटे छोटे आइलैंड्स आपको दिखाई देंगे, बहुत छोटे छोटे, ठीक है। सोलोमोन आइलैंड्स हैं और मुख्तलिफ आइलैंड्स है, पोलिनेशिया यहाँ पे है। तो ये छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, लेकिन जो फेमस है वो यही दो सबसे ज़्यादा फेमस हैं, एक ऑस्ट्रेलिया है और दूसरा न्यूजीलैंड है, यहाँ पे जो फेमस है बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो ये ओशनिया के अंदर है, यानी सबसे कम कंट्रीज ओशनिया के अंदर हैं और यहाँ पे सबसे कम आबादी भी है। इसके अलावा बाकी जो है वो सारे के सारे बड़े हैं इससे। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं जी atomic and nuclear power of the world की, कि दुनिया के अंदर इस टाइम पे जो एटॉमिक पावर्स हैं वो कितनी हैं जिनके पास एटम बम है यानी कि, और जिनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं वो कितने हैं। क्योंकि एटम बम जो है वो कम वाले के पास है, लेकिन न्यूक्लियर वेपन्स जो है वो ज़्यादा वाले के पास है। एटम बम नहीं है लेकिन उनके पास न्यूक्लियर वो मौजूद है उनके पास। अगर हम बात करें एटम बम की तो सबसे पहले अमेरिका ने बनाया था, अमेरिका के पास है, यूके के पास है, फ्रांस के पास है, चाइना के पास है, रशिया के पास है, पाकिस्तान के पास है, इंडिया के पास है और नॉर्थ कोरिया के पास है। नॉर्थ कोरिया को सम टाइम रिकग्नाइज्ड में शामिल किया जाता है, सम टाइम रिकग्नाइज्ड में आप नहीं देखेंगे कि वो रिकग्नाइज्ड नहीं होता नॉर्थ कोरिया। और इसराइल को भी रिकग्नाइज नहीं किया जाता, लेकिन इसराइल के पास भी मौजूद है एटम बम, ठीक है। तो ये जो है ये सारे के सारे कंट्रीज हैं जिनके पास एटम बम मौजूद है। और इसके अलावा अगर न्यूक्लियर वेपन्स की बात करें तो वो बहुत से ममालिक के पास मौजूद हैं। अब देखिए न्यूक्लियर वेपन्स की तादाद यहाँ पे अगर आप इस मैप के अंदर देखिए तो सबसे पहले नंबर पे हमारे पास है रशिया। रशिया के अंदर सबसे ज्यादा न्यूक्लियर वेपन्स है 5977 जो है वो न्यूक्लियर वेपन्स है रशिया के पास, तो रूस नंबर वन पे आ गया यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आप अगर यहाँ से आते हैं अमेरिका के पास तो देखिए अमेरिका के पास दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा न्यूक्लियर वेपन्स हैं five five thousand four hundred twenty eight, यानी पाँच हज़ार चार सौ अट्ठाईस न्यूक्लियर वेपन्स अमेरिका के पास हैं दूसरे नंबर पे। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तीसरे नंबर पे तो यूनाइटेड किंगडम है, ठीक है, सॉरी फ्रांस है, और फ्रांस के पास दो सौ नब्बे हैं न्यूक्लियर वेपन्स। उसके बाद चौथे नंबर पे जो है यूनाइटेड किंगडम है 425, 225 इसके पास है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो फिर आ जाता है जी पाकिस्तान, चाइना, ठीक है जी, 350 के करीब इसके पास है, बल्कि यहाँ पे फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम से ज़्यादा 350 चाइना के पास है। उसके बाद चाइना के बाद जो है वो फ्रांस के पास है, फिर जो है वो यूनाइटेड किंगडम के पास है। उसके बाद फिर जो है वो पाकिस्तान के पास है 165, फिर इंडिया के पास है 160, ठीक है, उसके बाद इसराइल के पास है और फिर नॉर्थ कोरिया के पास है, ठीक है। ये जो है इनके पास न्यूक्लियर वेपन्स मौजूद हैं और ये इनकी तादाद है वर्ल्ड के अंदर। तो अब World Map में अब आप अगर डिस्ट्रीब्यूशन देखें तो आपको मोस्टली दिखाई देगा कि एशिया के अंदर ही जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है हमें ख़तरा देखने को मिल रहा है, क्योंकि एशिया के अंदर रशिया भी है, रशिया के पास भी जो है वो न्यूक्लियर वेपन्स हैं, पाकिस्तान है उसके पास भी है, इंडिया है उसके पास भी है, और चाइना है उसके पास भी है, और नॉर्थ कोरिया है उसके पास भी है। और सबसे ज़्यादा जो ऑब्जेक्शन की जाती है वो नॉर्थ कोरिया के जो है वो एटॉमिक वेपन्स के ऊपर की जाती है, और उसके बाद पाकिस्तान के एटॉमिक वेपन्स के ऊपर सबसे ज़्यादा की जाती है कि वो हमें जो है वो समझते हैं कि ये न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं ये हम इन्हें हैंडल नहीं कर सकते और ये दुनिया के अमन के लिए ख़तरा है। कौन समझते हैं? वही जो जिन्होंने दुनिया का ठेका लिया हुआ है, अमेरिका जैसे या वेस्टर्न कंट्रीज जो हैं, ठीक है। तो ये ये पूरा रीजन जो है एशिया का ये काफी ज्यादा सेंसिटिव है, सिर्फ इसीलिए कि सबसे ज्यादा जो है वो एटॉमिक वेपन्स यहीं पे हैं। आगे बढ़ते हैं और एट the and बात करते हैं जी पाकिस्तान इन World Map की कि पाकिस्तान जो है दुनिया के नक्शे में कहाँ पे है, ठीक है, एक चीज़। और दूसरी चीज़ हम यहाँ पे ये देखेंगे कि इसकी इंपॉर्टेंस जो है, अहमियत यहाँ पे पाकिस्तान की क्या है। तो यहाँ अगर आप देखिए तो इस मैप में आपको ये रेड कलर का जो है वो पाकिस्तान दिखाई दे रहा है, ठीक है। और पाकिस्तान सबसे पहली बात तो ये है कि वो एशिया के अंदर है, ठीक हो गया। और दूसरा वो एशिया के अंदर भी साउथ एशिया में है, ठीक है, एशिया के साउथ में है, जो ऑलरेडी हम पीछे रीजन्स डिस्कस कर चुके हैं। तो एशिया ये पूरे का पूरा जो कॉन्टिनेंट है, अगर हम इसको यहाँ पे दोबारा से हाईलाइट करें तो ये सारा जो रीजन है ये है एशिया का, ठीक है। और इस एशिया के अंदर पाकिस्तान जो है वो साउथ एशिया के अंदर मौजूद है। साउथ एशिया के जो आठ कंट्रीज़ हैं उन आठ कंट्रीज़ में एक पाकिस्तान भी जो है, है। यहाँ से अफगानिस्तान है, अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान है, फिर पाकिस्तान के साथ जो है यहाँ पे इंडिया है। अब अगर हम डायरेक्शंस के हिसाब से देखें कि पाकिस्तान की कौन सी बाउंड्री किसके साथ है, तो अब देखिए यहाँ पे ईस्ट है, यहाँ पे वेस्ट है, यहाँ पे नॉर्थ है और यहाँ पे साउथ है। अब ये ऑलरेडी मैं डिटेल के साथ ज्योग्राफी ऑफ पाकिस्तान की वीडियो में बता चुका हूँ और आपने अगर वो देखी है तो आपको ये बात समझ आ जाएगी, ठीक है। तो पाकिस्तान का जो ईस्ट है यहाँ पे इंडिया है, ठीक है। अच्छा, पाकिस्तान का जो वेस्ट है यहाँ पे ईरान है, वेस्ट या समटाइम साउथ वेस्ट भी इसे कहा जाता है। अच्छा, पाकिस्तान का जो नॉर्थ वेस्ट है यहाँ पे अफगानिस्तान है, नॉर्थ वेस्ट की साइड पे। पाकिस्तान का जो नॉर्थ है यहाँ पे फिलहाल कोई भी कंट्री नहीं है, लेकिन नॉर्थ ईस्ट जो है इंडिया के साइड पे, नॉर्थ ईस्ट यहाँ पे जो है वो चाइना है, ठीक है। और इसी तरह से पाकिस्तान का जो साउथ है यहाँ पे अरेबियन सी है, यानी बहीरा अरब है, ठीक है जी। तो ये पाकिस्तान की चारों साइड की डायरेक्शंस है। अब पाकिस्तान बहुत ही इंपॉर्टेंट रीजन के अंदर वाक़ है, ठीक है, उसके दो तीन रीजंस हैं। अब देखिए वर्ल्ड पॉलिटिक्स में इस टाइम पे पाकिस्तान का जो रोल है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड पॉलिटिक्स के हवाले से। अब देखिए, अब यहाँ पे अमरीका है, अमेरिका भी जो है इस टाइम पे जो हालात पाकिस्तान के अंदर चल रहे हैं तो हम ये कह रहे हैं कि अमेरिका का बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है पाकिस्तान के अंदर, ठीक है। तो सवाल ये पैदा होता है क्यों पाक, क्यों पाकिस्तान के अंदर उसका इतना ज़्यादा इंटरेस्ट है। इसी तरह से यहाँ पे अगर चाइना है तो चाइना का इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान के साथ। इसी तरह से अगर यहाँ पे देखिए रशिया है तो हम कह रहे हैं रशिया के साथ भी अब पाकिस्तान का इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा है। फिर यहाँ पे मिडिल ईस्ट है पूरे का पूरा, तो मिडिल ईस्ट का भी जो है वो इंटरेस्ट पाकिस्तान के साथ और पाकिस्तान की खास करके जो पॉलिटिक्स है उस पॉलिटिक्स के साथ बहुत ज़्यादा अहम है पाकिस्तान का जो रोल है। यहाँ यूरोप की बात करते हैं या यूके की बात करते हैं तो यूके को भी हमसे काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता हैं, ठीक है। तो उसमें अगर हम देखते हैं तो पाकिस्तान की जो लोकेशन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसको हम कहते हैं जियो पॉलिटिकल लोकेशन पाकिस्तान की, ठीक है। तो जियो पॉलिटिकल लोकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि पाकिस्तान एक साइड से इंडिया के साथ है और इंडिया जो है वो अलाय है किसका जी, अमेरिका का। तो इंडिया और अमेरिका मिलके जो है ये काउंटर करना चाहते हैं चाइना को यहाँ पे, क्योंकि चाइना जो है यहाँ पे बीआरआई के ऊपर काम कर रहा है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, और उसका ये टारगेट है कि बीस सौ उनचास के अंदर जो है जब उसके एक सौ साल कंप्लीट हो जाएं, क्योंकि जो है वो उसने एक सौ साल पहले आज़ादी हासिल की थी, ठीक है जी। तो जब वो यहाँ पे एक साल उसकी कंप्लीट हो जाए तो एक साल में वो पूरा का पूरा दोबारा से जो है एक जाल फैला दे, पूरा रोड का और समंदर के थ्रू जो है एक जाल फैला दे और अपनी इकोनॉमी को नंबर वन इकोनॉमी पे लेके चला जाए और दुनिया को जो है वो इस तरह से कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है। अब यहाँ पे अगर चाइना की इकोनॉमी ऊपर जाएगी तो अल्टीमेटली अमेरिका की इकोनॉमी नीचे जाएगी, जो कि नीचे अब जा चुकी है, ठीक है। तो इसी वजह से अमेरिका का इंटरेस्ट यही है कि अगर अमेरिका को अपने आप को प्रोटेक्ट करना है और अपने डॉलर को खास करके बचाना है, क्योंकि अमेरिका डॉलर की वजह से रूल कर रहा है कि आज अगर डॉलर करेंसी जो है वो दुनिया के अंदर खत्म हो जाती है तो जाहिर बात है अमेरिका को एक बहुत बड़ा धचका लगेगा, उसके नतीजे के तौर पर अमेरिका को बहुत ज्यादा नुकसान होगा। तो इसलिए अल्टीमेटली अमेरिका जो है वो इंडिया के साथ मिलकर यहाँ पे काउंटर करना चाह रहा है चाइना को, और अलॉन्ग विद that वो काउंटर करना चाह रहा है रशिया को यहाँ पे इस पूरे रीजन के अंदर, क्योंकि अगर ये चाइना काउंटर नहीं करेगा और चाइना यहाँ पाकिस्तान के, आपको पता है कि फ्लैगशिप जो प्रोजेक्ट है इसका सी पैक, सी पैक को कंप्लीट करेगा तो चाइना इकोनॉमी उसकी और ज्यादा स्ट्रांग होगी, क्योंकि एक वो रूट है जो इतना लंबा समंदर का रूट जो सी पैक के अंदर मैं डिटेल से डिस्कस कर चुका हूं, वो रूट और दूसरा जो पाकिस्तान के अंदर से गुजर के जाता है उसमें बहुत ज्यादा जो है वो फर्क है। और इकोनॉमी का असल में जो जितनी भी इकोनॉमी है वो इस टाइम पे जो है वो कॉम्पिटेटिव इकोनॉमी जो है उसमें प्राइस जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है। तो जब ये जितना ज्यादा जो है वो लॉन्ग रूट चाइना को पड़ेगा उतना ज्यादा इसकी इकोनॉमी के ऊपर प्रेशर आएगा, और जितना शॉर्ट होगा उतना इसको फायदा होगा। इसलिए अगर यहाँ पे चाइना अमेरिका जो है पाकिस्तान को अपने कंट्रोल में रखता है तो अल्टीमेटली चाइना हमसे फायदा नहीं उठा सकता, क्योंकि इस रीजन के अंदर चाइना और पाकिस्तान ही सबसे ज्यादा जो है वो एक साथ जो है वो काम कर रहे हैं। तो इंडिया तो ऑलरेडी जो है वो हमारे मुखालिफ है, लेकिन अगर हम अमेरिकन बेल्ट के अंदर शामिल होते हैं तो फिर इंडिया हमें यह भी इंसिस्ट करेगा अमेरिका कि हम इंडिया के साथ अच्छे ताल्लुकात रखें ताकि हम चाइना को जो है वो यहाँ पे काउंटर कर सकें। इसी तरह से अगर हम रशिया की तरफ जाते हैं तो उस, उसका भी चाइना को नुकसान है, क्योंकि रशिया और अमेरिका जो है उनकी तो स्टार्ट से ही वॉर चली आ रही है। तो जब वॉर उनकी चली आ रही है तो अल्टीमेटली यहाँ पे जो यूक्रेन का इशू आप देख रहे हैं, तो अगर हम जो है वो रशिया को सपोर्ट करेंगे, रशिया की इकोनॉमी मजबूत होगी, क्योंकि हम अगर उससे ऑयल एंड गैस लेते हैं, उसके लिंक्स बनाते हैं वहां पे, तो चाइना अमेरिका कभी भी ऐसा नहीं चाहेगा, क्योंकि अमेरिका की अपनी इकोनॉमी जो है यहाँ पे उसकी मईशत को जो है वो मुआशी पॉलिसियों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचेगा। तो पाकिस्तान की लोकेशन अफगानिस्तान के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अफगानिस्तान के लिए ही जो है यहाँ पे अमेरिका बैठा हुआ है कि लेट सपोज आज अगर अफगानिस्तान के अंदर कंप्लीटली अमन हो जाता है, इसका मतलब ये है कि चाइना अगर पाकिस्तान से नहीं गुजरेगा तो चाइना अफगानिस्तान के अंदर से गुजर जाएगा, उससे क्या फ़र्क पड़ता है, अफगानिस्तान के अंदर से गुजर के ईरान से आके और यहाँ पे इसको पोर्ट को यूज़ कर लेगा। गो के वो चाबहार जो है वो इंडिया के साथ ज़्यादा लिंक करती है क्योंकि उसने बनाई है वहाँ पे, तो वो उसको यूज़ करेगा। लेकिन अगर ये रीजन यहाँ पे अफगानिस्तान के अंदर अमेरिका घुसा रहेगा और यहाँ पे ये हालात ऐसे रखेगा जिसके नतीजे के तौर पे यहाँ पे अमन नहीं आएगा, तो ये कभी भी एक लार्जर बेल्ट नहीं बन सकता और यहाँ पे इकोनॉमी ना कंट्रोल हो सकती है, हमेशा इकोनॉमी कंट्रोल हो सकती है, कभी भी उस लेवल पे नहीं जाएगी, क्योंकि चाइना भी यहाँ से कंट्रोल होगा, रशिया भी यहाँ से कंट्रोल होगा, लेकिन यहाँ पे अमन जो है वो किसी को सूट नहीं करता सिवाय इसके कि पाकिस्तान को। लेकिन अगर हम यहाँ पे अमन नहीं देखते, ठीक है, और हम अमेरिका के साथ रहते हैं, तो अल्टीमेटली यहाँ की जो हुकूमत है अफगानिस्तान की, वो कभी भी हम हमारे भी पाकिस्तान के अंदर अमन नहीं आने देगी। तो ये जो जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस है, इसके अलावा यहाँ पे देखिए, जैसे मैंने लास्ट में बात की थी कि इंडिया के पास भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं, चाइना के पास भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं, रशिया के पास भी हैं, तो ये पूरे का पूरा रीजन जो है वो न्यूक्लियर वॉर के बिल्कुल दहाने पे खड़ा है, बिल्कुल उसकी एज के ऊपर खड़ा हुआ है कि यहाँ पे अगर कोई भी इश्यू होता है तो इन फ्यूचर जो है वो बहुत बड़ा मसला यहाँ पे बन सकता है। इसलिए जो है अमेरिका के लिए ये बहुत ज्यादा अहम है। इसके साथ साथ मिडिल ईस्ट की पॉलिटिक्स के लिए पाकिस्तान बहुत ज़्यादा अहम है। मिडिल ईस्ट के अंदर जैसे इसराइल भी है, तो इसराइल जो है वो इसराइल पूरी कोशिश करता है कि भाई पाकिस्तान को कंट्रोल कर सके किसी तरह से, क्योंकि उससे उसको फ़ायदा, क्योंकि इसराइल फिर अमेरिका को प्रेशराइज करता है। तो गो कि ये एक फिर जो है वो पॉलिटिकली एक अलग सिचुएशन है जिसको हम करंट अफेयर्स के अंदर जो है वो डिस्कस करेंगे। जैसे आपने अभी देखा आई टू और you to का एक नया अलायंस स्टार्ट हो गया है, जिसके अंदर जो है वो एक साइड पे इसराइल है, दूसरी साइड पे जो है वो यूएई है और एक साइड पे अमेरिका है, ठीक है, और दूसरी साइड पे साथ में वो उन्होंने यूके मिला के तो ये पूरे का पूरा जो बेल्ट बना दिया, अब ये काफ़ी ज़्यादा जो है वो ख़तरनाक है। तो ये जो आई टू you to है, ये ये भी अब काउंटर करने का ही एक स्ट्रेटजी है कि चाइना को वो काउंटर करेंगे सेंट्रल एशिया से भी, ठीक है, और मिडिल ईस्ट के अंदर भी, और यहाँ पे साइड पे भी, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि सीटो और सेंटो जो बनाए गए थे, ठीक है, नाइनटीन सिक्सटी फोर फाइव के अंदर, तो वो भी जो है वो रशिया को दोनों साइडों से वो काउंटर करना ही उसका पर्पस था। तो अब ये बिल्कुल वही जो स्ट्रेटेजी है दोबारा से यूज़ की जा रही है चाइना को काउंटर करने के लिए। तो ये सरसरी तौर पे आप यहाँ पे World Map के अंदर समझ लें, बाकी डिटेल में हम जब करंट अफेयर्स की बात करेंगे तो फिर इसके ऊपर हम जो है वो बात करेंगे। तो फ्यूचर पाकिस्तान का जो है वो इस बात के ऊपर डिपेंड करता है कि हम अभी क्या डिसीजन लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर हम अभी दोबारा से अमेरिकन बेल्ट का हिस्सा बनते हैं तो ऑब्वियसली हमें वक्ती तौर पे फ़ायदा भी होगा, लॉन्ग टर्म भी में भी हो सकता है, ठीक है, ये आपकी अपनी राय है। लेकिन जब हम अमेरिकन ब्लॉक का हिस्सा बनेंगे तो वही जो पॉलिटिक्स है, जो नाइनटीन फिफ्टीज़ की पॉलिटिक्स थी या नाइनटीन सेवेंटीज़ की जो पॉलिटिक्स थी, वो अगेन रिपीट होगी। लेकिन अगर हम चाइना के ब्लॉक का हिस्सा बनते हैं कि फ्यूचर क्योंकि अब चाइना का है, ऑब्वियसली अब अमेरिका जो है वो पीछे जाता जा रहा है और वर्ल्ड की नंबर वन इकोनॉमी इस टाइम पे चाइना की है, तो अगर हम चाइना के साथ जाते हैं या रशिया के साथ जाते हैं तो फिर इसका मतलब हमें उस साइड को देखना पड़ेगा और उससे हमें फ़ायदा हासिल करना पड़ेगा। लेकिन ये बात कंफर्म है कि हम न्यूट्रल किसी सूरत नहीं रह सकते, हमें किसी ना किसी ब्लॉक को ज्वाइन करना पड़ेगा। हम बेशक बैलेंस करने की कोशिश करें लेकिन बैलेंस हो नहीं सकता, क्योंकि हम जब चाइना की तरफ जाएंगे तो अल्टीमेटली चाइना तो प्रोजेक्ट यहां पे कर रहा है, तो हम ना चाहते हुए भी चाइनी ब्लॉक का हिस्सा बन जाएंगे। इसी तरह से अगर हम चाइना से दूर होंगे तो हम ना चाहते हुए भी हम अमेरिका के करीब हो जाएंगे। तो इसका मतलब हम, हमारी पोजीशन जो है, हमारी जो लोकेशन है इस World Map के अंदर, वो हमें किसी भी सूरत में न्यूट्रल नहीं रहने दे सकती। यही हमारा जो है वो लिखा हुआ है। तो हमने अब इसी के बीच में रह के कैसे न्यूट्रल रहना है, कैसे बैलेंस करना है, यही जो है सारे का सारा लीडर्स का काम है। और लीडर्स को कैसे मैनेज करेंगे, फिलहाल तक तो लड़ाई झगड़े ही हो रहे हैं, तो ये आने वाला फ्यूचर वही चीज़ डिसाइड करेगी, ठीक है। और एट द एंड आपने देखा कि हमने जो है वो तीन पार्ट्स के अंदर जो है वो कवर किया World Map को। ये पूरी आप World Map की सीरीज कह लें से कि ओवरऑल इसमें इतना नॉलेज मौजूद है कि आपको कोई भी जो है वो जनरल साइंस का पेपर होता है, आपको कोई भी जो है वो ऐसा पेपर हो, वन पेपर हो जाए या कोई भी ऐसा पेपर हो जिसमें जनरल नॉलेज जो है वो आपको चाहिए हो, तो जीके आपके लिए जो है वो बहुत ज़्यादा है। इसके अंदर आप इसको समझ के जो है वो वो पेपर कवर कर सकते हैं और अपने नॉलेज में इजाफा कर सकते हैं। और एट द एंड यहाँ पे इस वीडियो को क्लोज करते हैं और ये पार्ट हमारे पास जो है वो World Map सीरीज़ का यहाँ पे ख़त्म हो गया। और at the end thanks for watching. और आपके कमेंट्स के लिए जो है वो कमेंट सेक्शन मौजूद है, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों के लिए।